Hi everyone, welcome back to a new video. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Malta seasonal work visa process के बारे में, जो कि 2023 में जो इसका प्रोसेस रहेगा, कैसे रहेगा, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और क्या इसकी कॉस्ट रहने वाली है। माल्टा जो अलाउ कर रहा है अभी जो नॉन ईयू नेशनल्स हैं, थर्ड पार्टी नेशंस हैं, उनको ये वीज़ा दे रहा है Seasonal Work Visa. तो इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। इससे पहले कि अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो लोग पुराने हैं वो अपना लाइक शेयर कमेंट करके अपना सपोर्ट ज़रूर दिखाना, ठीक है। बाकी सपोर्ट आप मेंबरशिप लेके भी कर सकते हो, वो उसके लिए भी आपको ज्वाइन का बटन या फिर जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पर गूगल पे या उसका भी लिंक आपको मिल जाता है, ठीक है। चलो अभी बात करते हैं यहाँ पर Malta Seasonal Work Visa के बारे में। तो माल्टा एक पॉपुलर कंट्री है यूरोप की और यहाँ पर भी Seasonal Work Visa होता है, खासकर तब जब समर, जो समर है ये अपने पीक पे होते हैं, ठीक है। इसी के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और एक एवरेज सैलरी, सैलरी की अगर बात करें तो जो सीजनल वर्कर होते हैं उनकी सैलरी होती है माल्टा में हज़ार यूरो से लेकर 1200 यूरो। और ये जो मैं सैलरी आपको बता रहा हूँ ये बेसिक सैलरी बता रहा हूँ। अगर आप इसमें ओवर टाइम करते हो तो आप मिनिमम मतलब 2000 तक, 2000 यूरो पर मंथ कमा सकते हो अगर आप ओवर टाइम करते हो तो, ठीक है। उसके अलावा जब आप यहाँ पर जाते हो तो आपको single work permit application apply करनी पड़ती है और उसके अलावा रेजिडेंस परमिट। और अगर आप इससे ज़्यादा लंबे टाइम के लिए रहना चाहते हो तो आपको नेशनल लॉन्ग स्टे वीज़ा यहाँ का लेना होता है, जिसको आप डी वीज़ा भी कहते हो। और ये मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी आपको बताया था, ठीक है। तो इसी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। कंट्री माल्टा है, वीज़ा जो टाइप है यह है नेशनल लॉन्ग स्टे वीज़ा, जिसको कि हम टी टाइप वीज़ा भी कहते हैं। परमिट है, परमिट है Single Work Permit. और ये जो कंट्रीज जो इसमें अप्लाई कर सकती हैं वो है नॉन यूरोपियन कंट्रीज, जो कि यूरोप में नहीं है, ठीक है। अब सबसे पहले बात, पहले बात करते हैं what is the Identity Malta agency, ये है क्या, ठीक है। तो ये है the Identity Malta agency is the government agency responsible for issuing and managing visa applications, ठीक है। तो अब इसके बारे में आगे बात करते हैं कि Single Work Permit होता क्या है। Single Work Permit होता है अगर आपको 90 दिन से ज़्यादा, अ, इस कंट्री में रहना है तो आपको इस, अ, Single Work Permit को अप्लाई करना होता है, ठीक है। और अगर सीजनल वर्क वर्कर के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको सिंगल work permit एप्लीकेशन जो है यहाँ पर Identity Malta एजेंसी में सबमिट करनी होती है, ठीक है। और जो यहाँ का वीज़ा है वो उसकी बात कर लेते हैं। तो जो यहाँ का वीज़ा है आफ्टर the work permit, जब आपको work permit मिल जाता है, ठीक है, उसके बाद आपको Long Stay Visa जो कि डी वीज़ा भी कहते हैं जिसे, वो आपको अप्लाई करना होता है Malta एम्बेसी में, ठीक है। और आप सबसे मतलब अगर आप ये वीज़ा अप्लाई कर रहे हो seasonal worker visa या डी टाइप वीज़ा, तो आप कितना टाइम तक यहाँ पर रुक सकते हो? तो आप यहाँ पर रुक सकते हो नाइन मंथ्स तक, ठीक है, वो भी एक ट्वेल्व ट्वेल्व मंथ के पीरियड टाइम में, यानी कि अगर आप एक साल में यहाँ पर लगातार रुकना चाहें तो आप केवल नाइन मंथ तक ही यहाँ पर रुक सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आपका ये एक्सपायर होता है वीज़ा, तो आपको Malta को छोड़ना होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसके वीज़ा कॉस्ट की। तो Malta seasonal work visa की कॉस्ट जो होती है, सिंगल work permit की जो फी होती है वो होती है दो सौ अस्सी दशमलव पाँच जीरो यूरो, यानी कि two eighty point five zero euro single work permit की फ़ी है। नेशनल Long Stay Visa की फ़ी है जो कि डी वीज़ा कहते हैं हम जिसे, उसकी फ़ी है हंड्रेड यूरो। तो टोटल हो गया है आपका three eighty point five zero euros, ठीक है। प्रोसेस टाइम की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको लग जाते हैं दो से तीन महीने Malta single work permit मिलने में, ठीक है। अब बात करते हैं Malta seasonal work visa के जो रिक्वायरमेंट की है। तो रिक्वायरमेंट लगभग सभी जॉब्स में या work permit या वर्क वीज़ाज में सेम होती है। सबसे पहले आपको एक job offer letter प्राप्त करना होता है किसी भी कंट्री में, ठीक है। उसके बाद जो आपका एम्प्लॉयर होगा वो आपकी एप्लीकेशन को जो अथॉरिटीज़ होंगी वहाँ पर उनके पास सबमिट करेगा और वहाँ से आपके लिए work permit आपको दिलवाएगा। जैसे ही आपका work permit अप्रूव हो जाता है उसके बाद आपको अपनी होम कंट्री में जो भी कंट्री है, जैसे कि अभी Malta की बात कर रहे हैं हम, तो Malta की एम्बेसी में जाकर वीज़ा अप्लाई करना होता है और वहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स सारे के सारे सबमिट करने होते हैं, ठीक है। जैसे ही आपका वीज़ा अप्रूव हो जाता है उसके बाद आपने आप डॉक्यूमेंट्स लेके, खासकर पासपोर्ट और आपका work visa work permit लेकर आप अप्लाई कर सकते हो Malta में, ठीक है।
तो इसका प्रोसेस एक बार मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। Get a job offer from Maltese employer, Maltese employer से आपको एक जॉब ऑफर लेना है। Apply for the Malta single work permit online, ठीक है, ये आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। Pay the application fee for the work permit. If the work permit has been approved, अगर आपका work permit अप्रूव हो जाता है तो आपको अपॉइंटमेंट लेनी होती है माल्टा एम्बेसी में। Submit the documents and pay the visa application fee for the Malta national visa, ठीक है, तो वीज़ा फ़ी आपको यहाँ पर पे करनी होगी। जैसे ही आपका वीज़ा आपको अप्रूव हो जाता है उसके बाद आप मूव कर सकते हो माल्टा में, ठीक है। ये तो था प्रोसेस। अब आपको जॉब कहाँ से ढूंढनी है? जॉब ढूंढने के लिए आपके पास तीन वेबसाइट्स मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जो थर्ड वेबसाइट है वो ज़्यादा इफेक्टिव है, फिर भी देखिए सबसे पहले है Malta jobs dot E U, second है EURES Malta, E U R E S Malta, ठीक है, ये इसकी स्पेलिंग है। और जो थर्ड और इम्पोर्टेंट है वो है jobs in Malta dot com, ठीक है। तो यहाँ पर जाकर आप इन वेबसाइट पे जाके अपने लिए जॉब्स ढूंढ सकते हो और जॉब ऑफर लेकर फर्दर प्रोसेस जो मैंने आपको अभी वीडियो में बताया है वो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको इसका लिंक चाहिए, खास करके जैसे कि सीजनल वर्कर की बात की है हमने इस वीडियो में, तो उसके लिए मैं आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। और जो European Commission site for Malta seasonal worker visa है, इसके लिए भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में बॉक्स मिल जाएगा। अब बात करते हैं Acceptance Rate की, जो कि Malta Work Visa का है और जो 2022 में अभी तक यहाँ पर रहा है। तो 2022 में माल्टा ने जो इनके तीन प्रोग्राम होते हैं, जैसे कि digital nomad visa, startup visa program और रेजिडेंसी प्रोग्राम, मतलब ये रेजिडेंसी प्रोग्राम के अंदर आते हैं। तो इसमें जो इन्होंने वीज़ा अप्रूव किए हैं वो है सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी एट परसेंट, ठीक है। 78% of applications were accepted in 2022, ठीक है। Residency program allows you to stay for 2 years and can be extended for 3 more years. You can, can, you can then apply for the permanent residency in Malta. जब आपको यहाँ पर तीन या तीन साल से ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.